दोस्तो आज मैं आप सब के लिए एक स्नाक्स रेसिपी लेके आई हूँ उड़त दाल बड़ा की रेसिपी जिसको आप वी मार्निंग के ब्रेकफस्ट में और इवनिक के स्नाक्स में भी खा सकते हो चलिए जानते हैं इसके लिए क्या क्या जरूरत है और केसे बनाए है पूरत डाल भड़ा बनाने के लिए हमें हाँ एक कब पूरत डाल ले लिये है जिसको अच्छे से साब करके भीगो लिये है 2-3 खंटे के लिए यह बीना छिलका वाला है और यह दो चमच अर्वा चावल भी लिये है आप इसके जगा सूजी का भी यूज कर सकते हैं और उसमें डालने के लिए कड़ी पता तीन से चाल डंठल लिये है और एक मीडियम साइज प्याज को इस तरह स्लाइस में काट लिये हैं इसके इलाबा आप इसमें अध्रक भी गीश के डाल सकते हो और हरी मिर्ची को छुटे-छुटे टुकड़ों में काटके भी डाल सकते हो अब अच्छे से पानी को निचोड़के हम उड़त डाल को एक मिक्सिंग जार में डाल दिये हैं पीसने के लिए उड़त डाल और चावल को पीस लिए हैं देखिए इस तरह एकदम मोटा मोटा बना है सरी काड़ा बनाये हैं ब्याटर को ज्यादा पतला नहीं करना है और थोड़ा दरदरा पीसे हैं जिससे की हमारा जो बड़ा है एकदम क्रिस्पी लगेगा अब सारे उड़त डाल को पीस लिए है एक बरतन में लिका लिए है और इस तरह अच्छे से क्लॉक वाइज फेट ले रहे हैं आप चाहे तो वीटर में भी फेट सकती है अच्छी तरह पांस से दस मिर तक फेटने के बाद हम इसको ढखके एक से देड़ घंटे के लिए छो अब यह बड़ा बनाने के लिए एकदम परफेक्ट है हम इसमें जो श्टॉपिंग भगे रह लिया थे उसको डाल देंगे कड़ी पता और प्याज को आप चाहे तो इसमें धन्या पता भी डाल सकते हो और अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं ब्याटर के साथ अगर आप थोड़ा तीखा खाना पसंद करते हो तो हरी मिर्ची को भी डाल के डाल सकते हो छोटे छोटे टुक्रा में और प्याटर को साइड कर देंगे और ग्यास का फ्लेम को ओन करके एक कड़ाई चड़ा लिए है जिसमें हम तलने के लिए तेल डाल दिए है तेल गरम ह हुआ कि नहीं थोड़ा चेक कर ले रहे है और हमारा तेल एकदम पॉफेट गारम हो चुका है और एक बर्तन में हम एक लास पानी ले लिए है जिसमें हम हाथ को डीप करके बड़ा बनाएंगे इस तरह एक प्लेट लिए है प्लेट के पीछे साइड में थोड़ा पानी लगा देंगे और यू ब्याटर को इस तरह फेला के हम बड़ा को बनाएंगे इसके अलाबा और एक टिप्स में बताऊंगे आपको जैसे कि हमें आसानी से अच्छे से बन जाएगा हमारा बड़ा देल में डाल दिये है बड़े को और ग्यास का फ्लेम को हम मीडियम करते रहे हैं आप चाय तो हाथ में भी बना सकते हो या फिर किसी पत्ते के उपर रखके बना सकते हो आपको मैं दिखा रही हूँ यह चाय की छनी में भी हम अच्छे से बड़ा बना सकते हैं जाय के छनी को पानी में थोड़ा डूबा लिए और थोड़ा टाप कर दिए पानी को छोड़ दिए और उसके पीछे साइड ब्याटर को रखके इस तरह तेल में छोड़ दिए उससे कि हमें तेल का छिटका भी नहीं लगेगा और आमारा बड़ा एक्तम फर्फेक्ट बनके बनेगा देखिए हमारा बड़ा गोल्डन ब्राउन हो चुका है दोनों साइड अब इसको एक प्लेट में निकाल ले रहे हैं इसी तरह सारे प्याटर में हम बड़े को बना लिये हैं अब हमारा बड़ा बनके तेयार हो गया है अब इसको सर्फिंग करने की प्रोसेस में च अगर आपको यह रेसिपी अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर, कॉमेंट कीजिएगा और मेरे चानल को सब्सक्राइब कर दिजिएगा साथ में हम माटर आलू की घुबनी भी दे दिये हैं सार्फ कर दे हैं माटर आलू का यह घुबनी रेसिपी मेरे चानल में अल्रेडी अपलोड है आप उसको विजिट करके देख सकते हो और उपर थोड़ा फ्राय किया हुआ हरा मिर्ची और फ्राय किया हुआ कड़ी पत्या डाल की गानिस कर दिये हैं सर्फ कर दिये हैं गर्मा गर्म बड़ा और आलू मटर की घुबनी रेसिपी सर्फ हो गया है रेसिपी अच्छा लगा है तो लाइक, सेयर, कॉमेंट कीजिएगा और चानल को सब्सक्राइब कर दिजिएगा पास में जो बेल बटन है उसको दबाना मत बुलिएगा जिससे की मेरे ने ने आने वाले वीडियोस की नोटिपिकेशन आपको मिल सकेगा मिलते हैं और एक ने रेसिपी के साथ तब तक के लिए हूं कियो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए और बेल का बटन दबाना मत बुलिए जिससे की आपको ने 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 नोटिपिकेशन पहले मिल सके